नमस्कार साथियों, कमज़ोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं और विजेता तब रुकते हैं जब वो जीत जाते हैं। तो चलिए आज का सफ़र आपके साथ शुरू करते हैं और आज आपको कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करवाते हैं जो भारत के प्रमुख बांध से संबंधित हैं। तो मिलिए पहले प्रश्न से, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए भाई, किस नदी पर स्थित है? वो है नर्मदा नदी। बेतवा नदी उत्तर प्रदेश पर कौन सा बांध स्थित है? तो याद रखना, रानी लक्ष्मीबाई बांध, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है और बेतवा नदी पर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, थीन बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए ये जो थीन बांध है ये किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका रावी नदी हो जाएगा। जो भी प्रश्न के आंसर आपको आए तो वो आंसर आप कमेंट बॉक्स में छापें और जो प्रश्न के आंसर आपको ना आए उनको अच्छे से सीखें, समझें, फिर आंसर दें। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला बांध किस राज्य में है? बताओ कोयला बांध जो है ये किस राज्य में है? याद रखना ये महाराष्ट्र में है। कहाँ है ये? महाराष्ट्र में है। बताइए हीराकुंड बांध उड़ीसा में किस नदी पर स्थित है? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार एग्जाम में आया है। तो याद रखना ये हीराकुंड बांध उड़ीसा में महानदी पर स्थित है। फरक्का बांध, बताइए ये किस नदी पर स्थित है? बताओ फरक्का बांध जो है ये किस नदी पर स्थित है? याद रखना ये गंगा नदी में स्थित है। कहाँ है ये? गंगा नदी पर स्थित है। फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है? अभी आपने ये बताया किस नदी पर स्थित है, अब आप बताएंगे किस राज्य में स्थित है। तो याद रखना ये पश्चिम बंगाल में है। कहाँ है ये? पश्चिम बंगाल में। सलाल बांध तथा बगलिहार बांध, बताएंगे आप ये किस नदी पर स्थित है? सलाल बांध और बगलिहार बांध, तो याद रखना ये दोनों बांध चिनाब नदी पर हैं। कहाँ हैं ये? चिनाब नदी पर। आगे बढ़ते हैं, टिहरी बांध, बताओ आप टिहरी बांध जो है किस राज्य में स्थित है? तो याद रखना ये उत्तराखंड में है। कहाँ है ये? उत्तराखंड में। बताएंगे आप टिहरी बांध जो है ये किस नदी पर स्थित है? अभी आपने बताया ये उत्तराखंड में है, अब आप बताएंगे ये किस नदी पर है। तो याद रखना ये भागीरथी नदी पर है। कौन सी नदी है वो? भागीरथी। लखवार बांध, बताइए ये किस नदी पर स्थित है? तो लखवार बांध जो है ये यमुना नदी पर स्थित है। याद रखना इसको, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? बताओ ये अलमाटी बांध जो है ये किस नदी पर स्थित है? तो याद रखना ये कृष्णा नदी पर स्थित है। कहाँ है ये? कृष्णा नदी पर। तुंगभद्रा बांध किस राज्य में है? बताओ तुंगभद्रा बांध ये किस राज्य में है? तो याद रखना ये कर्नाटक में है। कहाँ है ये? कर्नाटक में। ये भी प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, नागार्जुन बांध जो आंध्र प्रदेश में है ये किस नदी पर स्थित है? तो याद रखना नागार्जुन बांध जो है ये कृष्णा नदी पर स्थित है। मैटूर बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए मैटूर बांध है ये किस नदी पर है? तो याद रखना वो कावेरी नदी है। कौन सी नदी है? कावेरी नदी है। बताएंगे आप मैटूर बांध जो है ये अभी आपने बताया कावेरी नदी पर है, अब आप बताएंगे ये भारत के किस राज्य में है? तो याद रखना ये तमिलनाडु में है। कहाँ है ये? तमिलनाडु में। बताइए ये जो अलमाटी बांध है भारत के किस राज्य में है? अभी मैं बता चुका हूँ ये किस नदी पर है, तो बताया था आपको ये कृष्णा नदी पर है। अब आप बताएंगे किस राज्य में है, तो याद रखना वो कर्नाटक है। अमरावती बांध किस राज्य में है? तो ये है तमिलनाडु में। कहाँ है ये? तमिलनाडु में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको मिलवाते हैं। बताइए इडुक्की बांध ये किस नदी पर स्थित है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो याद रखना ये पेरियार नदी पर है और ये केरल में है। कहाँ है ये? केरल में है। आगे बढ़ते हैं, भाखड़ा बांध बताइए ये किस नदी पर स्थित है? बताइए जल्दी से भाखड़ा बांध किस नदी पर स्थित है? तो याद रखना ये सतलज नदी पर है। कहाँ है ये? सतलज नदी पर है। अस्वान बांध बताइए ये किस नदी पर बना हुआ है? तो जो अस्वान बांध है ये याद रखना नील नदी पर बना हुआ है। जितने भी प्रश्न करवाऊंगा आने वाले एग्जाम के लिए ये सभी महत्वपूर्ण हैं, तो अच्छे से समझने का प्रयास करें, याद रखें। गांधी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो याद रखना चंबल नदी पर बनाया गया है और मध्य प्रदेश में। विश्व का सबसे बड़ा बांध किस नदी पर बनाया गया है? बताओ भाई किस नदी पर बनाया है? तो वो नदी है यांगजी नदी, जहां विश्व का सबसे बड़ा बांध बनाया है। बताइए भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध तो याद रखना टिहरी बांध जो है ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? बताइए। अभी सबसे ऊंचा देखा था, अब बताएंगे सबसे बड़ा। तो याद रखना भाखड़ा नांगल जो है ये भारत का सबसे बड़ा बांध है। सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा है? बताओ जो सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है ये कौन सा है? तो याद रखना ये भाखड़ा बांध है। कौन सा है ये? भाखड़ा बांध है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध सरदार सरोवर ये किस नदी पर है? बताओ ये किस नदी पर है? तो याद रखना ये नर्मदा नदी पर है। कहाँ है ये? नर्मदा नदी पर।
आगे बढ़ते हैं, हथनी कुंड बैराज जो है ये बताइए किस राज्य में स्थित है? हथनी कुंड बैराज जो है ये किस राज्य में है? तो याद रखना ये हरियाणा में है। कहाँ है ये? हरियाणा में। उत्तर प्रदेश में हथनी कुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो याद रखना ये यमुना नदी पर स्थित है। कौन सी परियोजना? हथनी कुंड परियोजना यमुना नदी पर स्थित है। आगे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिए रहे हैं तो इसका आंसर भी अच्छे से याद रखिएगा। चलिए आज की क्लास यहीं तक। आप सभी का बहुत बहुत।